Hello dear friends, please exam Guru ji. आज का हमारा वीडियो इसमें हम टॉप 20 क्वेश्चन का पार्ट नंबर सेकंड डिस्कस कर रहे हैं। तो इस वीडियो में सिर्फ हमने दो ही आपके लिए जनरल नॉलेज के क्वेश्चन जो है इंक्लूड किए हैं। टोटल जो क्वेश्चन रहेंगे 23 क्वेश्चन इस वीडियो में है आपके लिए। तो 20 क्वेश्चन जो है आपको सिविल इंजीनियरिंग के ही मिलेंगे। तो देखिए फर्स्ट हमारे पास जो क्वेश्चन है वो बोल रहा है कि which of the following material falls under the category of rigid material when cracking the dampness of a material. कौन सा होता है जो कि रिजिड मटेरियल की कैटेगरी में आता है? जो मटेरियल होता है उसको हमने तीन कैटेगरी में डिवाइड किया हुआ है। एक हमारे पास रिजिड मटेरियल आता है, दूसरा आता है फ्लेक्सिबल मटेरियल, फ्लेक्सिबल मटेरियल इसको आप याद रखिए, एंड थर्ड वन जो होता है वो सेमी रिजिड मटेरियल होता है, सेमी रिजिड मटेरियल। तो ये तीन तरह के मटेरियल होते हैं। तो ये जो होते हैं यूज किए जाते हैं किसी चीज़ को रिजिस्ट करने के लिए। तो रिजिड के बारे में पूछ रहा है तो रिजिड के बारे में हम यहाँ पे बता देते हैं आपको कि रिजिड जो होता है कौन कौन से होते हैं। जैसे कि रिजिड मटेरियल में हमारा ब्रिक्स आ जाता है, ब्रिक्स जो होते हैं, स्टोन जो होते हैं वो भी रिजिड मटेरियल में आएगा। उसके बाद सीमेंट जो होता है ये भी रिजिड में आता है, कॉन्क्रीट जो होता है ये भी रिजिड में आता है। उसके बाद जो मेटल वगैरह होती है वो भी इसी कैटेगरी में आती है। तो इस क्वेश्चन में हमारा आंसर ए ऑप्शन हो जाएगा। अब हम बात करते हैं कि भाई फ्लेक्सिबल जो होता है वो कौन-कौन सा हो जाता है। तो फ्लेक्सिबल जो होता है वो बिचुमेन आता है। फ्लेक्सिबल में आपको पता है कि भाई कौन-कौन सा फ्लेक्सिबल में आ सकता है। फ्लेक्सिबल जो होता है वो बिचुमेन आ जाता है हमारा। उसके बाद हम बात करते हैं कि जो सेमी रिजिड होता है, तो सेमी रिजिड जो होता है उसमें आता है mastic asphalt. Mastic mastic asphalt जो होता है वो सेमी रिजिड मटेरियल में आता है। तो ये तीनों मटेरियल है जिसको हम किसी जगह सीलन को रोधन करने के लिए यूज करना होता है तो वहाँ पर हम इसको यूज करते हैं। जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर लो, साथ में बेल आइकन को दबा लो। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है अकॉर्डिंग टू हमारे Indian IS code what should be the nominal cover to reinforcement for footing के लिए। सबसे पहले आपको पता है कि पता होना चाहिए कि नॉमिनल कवर जो होती है हम क्यों प्रोवाइड करते हैं, इसका मेन पर्पज क्या होता है। नॉमिनल कवर जो होती है ये कवर हम इसके लिए प्रोवाइड करते हैं ताकि जो हमने स्टील रेनफोर्समेंट प्रोवाइड की हुई होती है उस पर कोई भी क्रोजन का इफेक्ट ना पड़े। जंग से रोक रोकने के लिए हम नॉमिनल कवर जो होती है उसको प्रोवाइड करते हैं। अगर हम सिंपली जैसे कि हमारा ये स्लैब का एज है यहाँ तक हम स्टील को प्रोवाइड कर देंगे तो स्टील से जंग पानी जो कॉन्टैक्ट में आएगा तो स्टील जो होता है उस पर जंग लगेगा, जंग से हमारा जो स्टील होता है वो सड़ जाता है, उस वजह से हमारा स्ट्रक्चर जो है वो कोलैप्स हो सकता है।
टूट सकता है। तो इसलिए रेनफोर्समेंट में कवर जो होती है वो प्रोवाइड करना ज़रूरी हो जाता है। सभी को पता है कि वह फुटिंग के लिए जो होती है 50 एम एम की कवर हम प्रोवाइड करते हैं, लेकिन जो 75 एम एम होता है इस वैल्यू से एक्सीड नहीं करनी चाहिए, इस वैल्यू से एक्सीड नहीं करनी चाहिए। कई बार आपको ये वाला ऑप्शन भी देखने को मिला है। वैसे प्रोवाइड तो हम 50 एम एम की करते हैं, लेकिन 75 से एक्सीड नहीं होनी चाहिए। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। अगर हम यहाँ पे फुटिंग की बात करें कि इसमें जो डायमीटर की, कौन से डायमीटर की बार हम यूज करते हैं, तो एटलीस्ट 10 एम एम की जो बार होती है वो होनी चाहिए, इससे कम की नहीं हम यूज कर सकते। 10 एम एम की बार की जो डायमीटर की बार होती है वो हमें फुटिंग में यूज करनी होती है। अगर हम स्पेसिंग की बात करें थ्री डी या फिर तीन सौ एम एम, इन दोनों में से जो भी कम रहेगा उसको ही हम स्पेसिंग के लिए यूज करते हैं। सो जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर लो, साथ में बेल आइकन को दबा लो। अगला क्वेश्चन देखिए, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, which of the following plant is also known as gas giant. Gas दानव के नाम से किस ग्रह को जाना जाता है? गैस दानव, देखिए गैस दानव, गैस गेंट के नाम से किस ग्रह को जाना जाता है? मंगल, बुध, शुक्र, बृहस्पति, किसको जाना जाता है? देखिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो इस क्वेश्चन का हमारा आंसर जो रहेगा वो जुपिटर यानी कि बृहस्पति हो जाएगा। बृहस्पति जो है सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? बृहस्पति है। जो सूर्य की जो परिक्रमा है, चक्कर जो है 11.9 वर्ष सालों में लगाता है। 11.9 साल में सूर्य की एक परिक्रमा लगाता है बृहस्पति। तो इसको आप याद रखिए। अगर हम बृहस्पति के उपग्रह की बात करें तो 79 इसके उपग्रह की संख्या है। इसमें जो सबसे बड़ा इसका ग्रह है, उपग्रह जो है वो है गैनीमेड, गैनीमेड। तो ये बृहस्पति की जो है उसके उपग्रह का नाम है। ये तीन चार पॉइंट जितने भी बताए हैं हो सकता है कि आपको थोड़े बहुत हेल्पफुल हो सके आपके एग्जाम में। सो अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि adding extender, extender in paint increase it, क्या इंक्रीज करता है पेंट में? ये क्वेश्चन हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन ये क्वेश्चन के थोड़े बहुत एग्जाम्पल जो थे वो हमने डिस्कस नहीं किए थे, तो इसलिए ये क्वेश्चन जो है ज़रूरी हो जाता है ऐड करना, क्योंकि एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा कि चल मान के चलो कि सबसे पहले मैं आपको क्वेश्चन के बारे में बताता हूँ कि भाई इसके एग्जाम्पल कौन-कौन से होते हैं, उसके बाद हम देखते हैं कि क्वेश्चन किस तरह से बन सकता है। एक्सटेंडर, देखिए एक्सटेंड किसी चीज़ को बढ़ाना, उसको हम बोलते हैं एक्सटेंडर। तो ऐड कर रहे हैं एक्सटेंडर किसमें, पेंट में ऐड कर रहे हैं, तो क्या इंक्रीज होगा पेंट में? हम एक्सटेंडर डाल रहे हैं तो बढ़, बढ़, बढ़ रहा है कुछ ना कुछ, तो it means कि जो पेंट की वॉल्यूम होगी वो बढ़ेगी भाई। तो ऑप्शन हमारा ये वाला करेक्ट आंसर हो जाएगा, वॉल्यूम जो होगी वो बढ़ जाएगी पेंट में। तो अब यहाँ, यहाँ पे बात करते हैं कि भाई इसके जो एक्सटेंडर के थोड़े बहुत एग्जाम्पल जो होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं। इसके हम एग्जाम्पल की बात करें, एक तो इसका चौक होता है, एक इसका जिप्सम जो होता है एक एक्सटेंडर ये होता है, एक इसका सिलिका जो होता है ये भी इसका एक्सटेंडर होता है, एंड एक होता है मैग्नीशियम सिलिकेट। मैग्नीशियम सिलिकेट जो होता है, ये चार इसके पेंट के एक्सटेंडर होते हैं जिसको हम पेंट में यूज करते हैं। अब हो सकता है कि आपसे ये पूछा जाए कि भाई आ, silica is added in paint as, किस तरह से हम सिलिका जो होता है पेंट में ऐड करते हैं। आपके पास ऑप्शन दिए होंगे एक्सटेंडर, इंटेंडर, कुछ व्हीकल या फिर बेस। तो आपको यहाँ पर थोड़ा बहुत कंफ्यूजिंग दे-, देखने को मिलेगा, यार सिलिका ये तो कुछ सुना हुआ नाम लग रहा है, लेकिन क्या होगा। तो अगर आपको पता होगा तो क्वेश्चन आप आंसर लगा पाएंगे। तो ये इसलिए इम्पोर्टेंट बन रहा था कि भाई एक्सटेंडर जो होते हैं वहाँ से अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आपको पता होगा, तब आप क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। Chalk, gypsum, silica, magnesium silicate, ये चार इस, इसके एक्सटेंडेड है जो कि हम पेंट में ऐड करते हैं ताकि पेंट की जो वॉल्यूम होती है वो बढ़ जाती है। तो इसको आप याद रखिए। अब यहाँ, यहाँ से एक और क्वेश्चन भी पूछा जा, जा सकता है आपसे कि भाई आपको पेंट जो है उसका जो वैल्यू है वो कम करनी है, प्राइस जो है मान के चलो कि इसका प्राइस पाँच सौ रुपये है, तो आपको इसका प्राइस जो है, तो आपके पास पाँच सौ एक ही पेंट खरीदने की, मान के चलो कि एक के जी का जो एक लीटर का, सॉरी के जी में लीटर का लीटर जो है पेंट वो पाँच सौ रुपये का है, तो आप एक ही लीटर ले सकते हैं, बाकी आपके पास पैसे नहीं है। लेकिन आपको जो है दो लीटर की ज़रूरत है, तो उस केस में आप जो होते हैं एक्सटेंडर को यूज करते हैं। तो एक्सटेंडर यूज करने से जो पेंट की जो वैल्यू होती है, प्राइस होता है, वो थोड़ा सा कम हो जाता है। यही मेन मोटिव होता है। तो यहाँ से भी आपका क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में, तो इसको भी आप याद कर लीजिए। अगला क्वेश्चन देखिए, the presence of which of the following is the reason for temporary hardness of water. Temporary hardness जो होती है पानी में, कौन सा रीजन किसकी वजह से होती है?
तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए इस क्वेश्चन में कि भाई टेम्परेरी हार्डनेस जो होती है उसका एक और नाम है, वो क्या है, क्योंकि यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। Temporary hardness is also known as, उसको हम बोलते हैं कार्बोनेट हार्डनेस। जो कार्बोनेट हार्डनेस, हार्डनेस होती है वो दूसरा नाम है किसका, टेम्परेरी हार्डनेस का। ये पॉइंट आप याद रखिए, हो सकता है कि एग्जाम में आपके लिए हेल्पफुल हो सके, क्योंकि जो क्वेश्चन होते हैं उनका कोई भरोसा नहीं है कि भाई कुछ भी आ सकता है। तो इस चीज़ को आप याद रखिए। टेम्परेरी हार्डनेस तो सभी को पता है कि भाई जो आप पानी बॉयल करते हैं, उबालते हैं, उससे आप टेम्परेरी हार्डनेस को दूर कर सकते हैं। अब बोल रहा है कि भाई प्रेजेंस ऑफ किसकी उपस्थिति के कारण आपको टेम्परेरी हार्डनेस की जरूरत पड़ती है, तो वो पड़ती है कैल्शियम जो होता है एंड मैग्नीशियम जो होता है उसकी उपस्थिति के कारण पड़ती है। तो इस क्वेश्चन में हमारा आंसर कार्बोनेट हो जाएगा, ऑप्शन बी आंसर हो जाएगा। देखिए टेम्परेरी हार्डनेस जो है इसका दूसरा नाम क्या है, कार्बोनेट हार्डनेस। तो यही है ऑप्शन नंबर बी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the type of cement used in lining of deep tube well is, lining of deep tube well is. इस क्वेश्चन में हमारा आंसर पोर्टलैंड पोजोलाना सीमेंट हो जाएगा, बी आंसर हो जाएगा। Lining of deep tube well जो होता है उसके लिए पोर्टलैंड पोजोलाना सीमेंट यूज किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, मैं आपसे कई बार बोल रहा था कि भाई आपको जो वैल्यू दी गई है वो, अ, जैसे कि, अ, मीटर में है, कई जगह फीट में दी गई है, तो आपको वैल्यू जो है सेंटीमीटर में, मिलीमीटर में, फीट में, अ, मीटर में, सभी चीज़ में पता होगी, तब आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है कि dash is 10.05 metre long and is mostly used for cadastral surveying. अब कई स्टूडेंट होंगे यहाँ से तुक्का लगा लेंगे कि भाई कैडेस्ट्रल सर्वे के लिए आप कौन सी चेन यूज करते हैं, लेकिन कई स्टूडेंट ऐसे होंगे जो कि यहाँ पर ही फंस जाएँगे। 10.05 मीटर, यार ये कौन सी चेन है, कौन सी चेन हम इसके लिए यूज करते हैं। तो मैं बार-बार यही बोल रहा था आपको कि भाई आपको मीटर में भी वैल्यू पता होनी चाहिए। तो जो, अ, कैडेस्ट्रल सर्वेइंग के लिए हम यूज करते हैं और जिसकी जो लेंथ होती है 33 फीट होती है, वो होती है रेवेन्यू चेन। रेवेन्यू चेन के बारे में मैंने आपको बताया था कि इसमें जो नंबर ऑफ लिंक्स होते हैं वो 16 होते हैं। सबसे बड़े लिंक्स इसी के होते हैं, अ, two raise to power one point six raise to power two एक बटे सोलह जो होते हैं इसके एक लिंक की जो इतना, इतना लंबा होता है एक लिंक। तो ये है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन।
थर्टी थ्री फीट जो होते हैं दस मीटर बनते हैं। तो ऑप्शन सी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। ये इसको हम पटवारी चेन भी बोलते हैं। पटवारी वगैरह जो होते हैं ज़्यादातर जो क्षेत्र होता है जहाँ पर फसल वगैरह बोई हुई होती है उसको मेज़र करने के लिए इसको इस चेन को ही यूज किया जाता है। अब देखिए यहाँ पर एक न्यूमेरिकल पूछा गया है। न्यूमेरिकल में बोल रहा है कि steel built up column is subjected to an axial force जो है थाउजेंड किलो न्यूटन है। The lacing system has to be designed for resisting a transverse shear of transverse shear of. देखिए एक क्वेश्चन हमने डिस्कस किया था जब हम कॉलम का चैप्टर डिस्कस कर रहे थे स्टील स्ट्रक्चर में, तो वहाँ पर हमने डिस्कस किया था कि भाई जो कॉलम के लिए ट्रांसवर्स शियर स्ट्रेस होता है वो कितना होता है, तो वो 2.5% ऑफ एक्सिली फोर्स जो होती है उतना होता है। 2.5% ऑफ एक्सिली फोर्स इतना होता है, हमने वहाँ पर डिस्कस किया था। तो यही फॉर्मूला है, इसी फॉर्मूले से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। हमसे क्या फाइंड आउट करने के लिए बोला है कि भाई जो ट्रांसवर्स शियर होती है वो हमें फाइंड आउट करनी है। तो ट्रांसवर्स शियर हमें पता है कि भाई 2.5 परसेंट एक्सिली फोर्स होती है, तो 2.5 ये परसेंटेज में दिया गया तो परसेंटेज को हमें इसको फाइंड आउट करना है तो ओवर हम 1000 कर देंगे, परसेंटेज में वैल्यू होती है तो हम सॉरी हंड्रेड कर देंगे, तो इनटू हमारे पास एक्सिली फोर्स 1000 दी गई है। तो इसको आप फाइंड करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, 2.5 न्यूटन किलो न्यूटन, ये आंसर आ गया। जिस तरह से आप फाइंड आउट करना चाहते हैं उस तरह से आप फाइंड आउट कर सकते हैं। अब ये क्वेश्चन भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। बर्नौलीज इक्वेशन जो होती है refer to conservation of Bernoulli's equation से बहुत सारे क्वेश्चन जो है आपको देखने को मिल जाते हैं एग्जाम में, तो ये बहुत ही अच्छी एक अच्छा क्वेश्चन बन सकता है। तो बर्नौलीज इक्वेशन जो होती है कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी पर बेस्ड होती है, तो ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो यहाँ पर कुछ और पॉइंट्स भी आते हैं, जैसे कि यहाँ पर जो फ्लो होता है वो स्टीडी होना चाहिए, इनकम्प्रेसिबल होना चाहिए एंड इरोटेशनल होना चाहिए। कुछ इस तरह के पॉइंट्स भी आपको यहाँ पर इस क्वेश्चन में याद होने चाहिए। मैं इसलिए बार-बार यही आपको ऐसे पॉइंट बताता रहता हूँ क्योंकि आपकी साथ-साथ में रिवीजन भी होनी चाहिए। सो, जिसने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है अभी शेयर कर दो अपने दोस्तों को। शेयर करने में कुछ नहीं जाता है, आपको हमारी वीडियो के नीचे ही लिंक मिल जाते हैं, जैसे कि लाइक का बटन होता है, डिसलाइक का होता है, कमेंट का होता है, शेयर का होता है, वॉच लेटर, कुछ इस तरह के बटन आपको मिल जाते हैं, तो आप शेयर कर सकते हैं वीडियो को।
अगला क्वेश्चन देखिए, बोल रहा है कि the process of separation impurities, एक बोल रहा है कि प्रोसेस है जिसमें हम इम्प्योरिटीज जो होती है उसको सेपरेट अलग कर सकते हैं, कहाँ से, सस्पेंडिंग फ्लूइड से, by the action of natural forces के द्वारा। अलोन is called, उसको हम क्या बोलते हैं? देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन है ये। उसको हम प्लेन सेडिमेंटेशन बोलते हैं। नेचुरल फोर्सेस के द्वारा जो आप इम्प्योरिटीज जो होती है उसको सेपरेट करते हैं सस्पेंडिंग फ्लूइड में, उस प्रोसेस को हम प्लेन सेडिमेंटेशन प्रोसेस बोलते हैं। ऑप्शन सी हमारा आंसर होगा इस क्वेश्चन में। देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग से पूछा गया है कि क्वेश्चन बोल रहा है कि ब्लू बॉन्ड, देखिए blue bond is the term, बोल रहा है कि ब्लू बॉन्ड एक टर्म है जिसको हम यूज करते हैं for bond whose proceed are meant for, किसके लिए यूज किया जाता है। तो ब्लू बॉन्ड एक शब्द है जिसको हम यूज करते हैं जो समुद्र से रिलेट करते इन्वायरमेंटल परियोजनाएँ होते हैं उसके लिए हम इसको यूज करते हैं। मैराइन रिलेटेड इन्वायरमेंटल प्रोजेक्ट जो होते हैं उसके लिए हम ब्लू बॉन्ड टर्म को यूज करते हैं। अब देखिए क्वेश्चन कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ऑप्शन आप सोच रहे होंगे कि जाने पहचाने लग रहे हैं, लेकिन यार ये ऑप्शन जो दिए गए हैं वो जो जाने पहचाने नहीं लग रहे हैं। थोड़ा सा यहाँ पे मैंने गलती कर दी कि थोड़े बहुत ऑप्शन चेंज करके आपको देने चाहिए थे, तो ऑप्शन हमने चेंज नहीं किए। देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है, which of the following is the scientific classification of rock. Scientific classification जो है रॉक की वो कौन सी है? अब कई स्टूडेंट ऐसे होंगे जो इस क्वेश्चन को ही देखकर ही कंफ्यूज हो जाएँगे, यार जो रॉक की क्लासिफिकेशन है वो तीन कैटेगरी में है। तो एक तो जियोलॉजिकल क्लासिफिकेशन होती है जिसमें हमारी igneous, sedimentary and metamorphic rocks आती है। एक है फिजिकल क्लासिफिकेशन है जिसमें हमारी स्ट्रेटिफाइड, अनस्ट्रेटिफाइड, फोलिएटेड रॉक्स वगैरह आती है। एंड थर्ड वन जो है वो केमिकल है। केमिकल में हमारी सिलिसिस, आर्गिलिसिस एंड जो कैलकेरिस है वो तीन आती है। अब ये साइंटिफिक क्लासिफिकेशन कौन सी आ गई? कई स्टूडेंट ऐसे होंगे, हाँ यार यहाँ पर ऑप्शन तो जाने पहचाने से दे रहे हैं, अब कौन सा आंसर होगा? तो कई लोग ऐसे होंगे कि तुक्का लगा के हाँ भाई यार इसका आंसर साइंटी है तो एस एस से देखते हैं हम, तो ट्रिक देखते हैं कि हाँ ट्रिक हो सक बन सकती है या फिर नहीं बन सकती है। चलो यार ये तो हो नहीं सकते, तो फिर ये दो एस एस से आ रहे हैं तो कौन सा हो सकता है, तो कुछ तुक्का लगा के इस तरह से लगा देंगे। लेकिन क्वेश्चन जो है अगर आप किसी चीज़ की स्टडी करते हैं तो उसके बारे में आपको प्रॉपर नॉलेज होना जो बहुत ही ज़रूरी है, तब जाकर आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे साइंटिफिक क्लासिफिकेशन दिया गया है, तो इसका एक और नाम है, साइंटिफिक जो है इसका एक और नाम है, वो है केमिकल। केमिकल क्लासिफिकेशन या फिर साइंटिफिक क्लासिफिकेशन एक ही बात है। केमिकल साइंटिफिक, हमारे जो साइंटिस्ट होते हैं वो केमिकल से ही काम किया करते हैं, किसी चीज़ से केमिकल बनाते हैं, कुछ ना कुछ प्रयोग करते रहते हैं। तो देखिए यहाँ से ही आपका ये साइंटिफिक वर्ड जो है आप रिलेट कर सकते हैं। इजी लेवल का क्वेश्चन, अब आपको पता है कि भाई केमिकल में कौन-कौन सी आती है। सिलिलिसिस आती है, आर्गिलिसिस आती है, कैलकेरियस रॉक्स आती है, तो ये तीन ही आती है। तो ओके, अब इसके हम एग्जाम्पल देख लेते हैं कि भाई इसमें तो ये दिया गया है, सिलिलिसिस रॉक दिया गया है, तो सिलिलिसिस रॉक के कौन-कौन से एग्जाम्पल हो सकते हैं। तो इस सबसे पहले हम सिलिसिस रॉक जो होते हैं इसकी मेन जो कंपोनेंट होता है उसकी बात करते हैं, तो सिलिका एंड सैंड इसके मेन कंपोनेंट होता है, मेन कॉन्स्टिट्यूएंट जो होता है, प्रिंसिपल जिसको हम प्रिंसिपल कॉन्स्टिट्यूएंट जो बोलते हैं। अब इसके हम एग्जाम्पल की बात करें तो एक तो इसका ग्रेनाइट होता है, बासोल्ट होता है, ट्रैप होता है, जो कि इग्निशियस रॉक के होते हैं वो सारे होते हैं। उसके बाद सैंडस्टोन होता है and last one is quartzite. तो ये चार पांच इसके एग्जाम्पल होते हैं, आप इसको याद रखिए, इस, क्योंकि एग्जाम में रॉक से क्वेश्चन आपका एक पूछा जाएगा ही जाएगा और जाता ही रहा है। अब अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन बोला कि which of the following sentence is correct, correct in the case of Bishop simplified method of slice, simplified method of slice, कौन सा सही स्टेटमेंट है हमें ये बताना है इस क्वेश्चन में। तो यहाँ पर जो सही स्टेटमेंट होगी वो हमारी होगी option number B, it disregard the effect of the forces acting on the side of the individual slice. Option B हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन, अ, उतना इम्पोर्टेंट तो है नहीं, लेकिन फिर भी डिस्कस करना ज़रूरी है क्योंकि ये कई बार एग्जाम में पूछा गया, तो चलो हम डिस्कस कर ही लेते हैं। तो, अ, the water content at which, एक ऐसा पानी है जहाँ पर हमारा सॉइल जो है वो भाई चेंज हो रहा है, change from liquid state to plastic state में।
हमारा एक सोइल है वो चेंज होता है लिक्विड स्टेट से, पहले वो लिक्विड था फिर वो प्लास्टिक स्टेट में चला गया, वो किसी पानी में, किसी पानी का कंटेंट जो है उसमें, उसको हम क्या बोलते हैं, तो उसको लिक्विड लिमिट ही हम बोलते हैं। सी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगर हम, चलो इसी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को हम देखते हैं। अगला देखिए, what are the error that can't be eliminate in surveying. कौन सा ऐसा एरर होता है जिसको सर्वेइंग में हटाया नहीं जा सकता, दूर नहीं किया जा सकता, हम उसको सॉल्व नहीं कर सकते हैं। Instrumental error, random error, personal error, error due to natural causes. कौन सा एरर होता है वो? तो वो होता है रैंडम एरर। जो रैंडमली आ जाते हैं वो एरर को कभी भी दूर नहीं किया जा सकता सर्वेइंग में। अगला क्वेश्चन देखिए, for which of the following tunnel losses, कौन किस तरह के टनल लॉसेस में is meaning rugosity coefficient use किया जाता है in the calculation of head losses के लिए? तो वो होता है फ्रिक्शन लॉसेस जो होता है उसके लिए यूज किया जाता है। ऑप्शन सी हमारा आंसर होगा इस क्वेश्चन में। कई क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो कि आपको रटने पड़ेंगे, यहाँ पर कोई ट्रिक वगैरह यूज नहीं होती है कि भाई ये होगा। अब अगला क्वेश्चन देखिए, हम इस क्वेश्चन को भी दो तीन बार डिस्कस कर चुके हैं अपने चैनल पर, इंपॉर्टेंट है इसलिए यहाँ पर इंक्लूड किया है। देखिए, which of the following is non automatically rain gauge used in measurement of rainfall. सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि जो रेन गेज होता है वो रेनफॉल को, रेनफॉल जो होता है उसको मेजर करने के लिए यूज किया जाता है। अब यहाँ पे क्वेश्चन बोल रहा है कि non automatically rain gauge, non automatical का मीनिंग ये है कि भाई ये रेन गेज जो होता है इसको हमें खुद ऑपरेट करना पड़ता है। जब बारिश हो रही होगी तो हम क्या करेंगे कि भाई कुछ ना कुछ बटन वगैरह होगा उसको प्रेस करके पता लगाएंगे कि भाई हाँ बारिश इतनी हो रही है, यहाँ पर हो रही है, कुछ ना कुछ यहाँ पर काम करना पड़ेगा। उसको हम नॉन ऑटोमेटिकली रेन गेज बोलते हैं। इसको ऑर्डिनरी रेन गेज भी हम बोल सकते हैं, ऑर्डिनरी रेन गेज। तो इसका जो एग्जाम्पल होता है वो होता है ये वाला ऑप्शन वन हमारा इस क्वेश्चन में आंसर साइमन रेन गेज जो होता है वो इस कैटेगरी में आता है। अब ये तीन जो आते हैं वो आते हैं सेल्फ रिकॉर्डिंग या फिर automatical rain gauge, automatic rain gauge. Self recording से मीनिंग ये है कि मान के चलो कि हमने इसको किसी ओपन जगह पर रख दिया। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा गया कि जो रेन गेज होता है आप उसको कहाँ पर रखते हैं, तो ओपन स्पेस में ये रखा जाता है। तो ये खुद ब खुद जो रीडिंग होती है उसको रिकॉर्ड कर लेता है। मान के चलो कि कितनी बारिश हो रही है, कितने बादल हैं, कितने एम एम की बारिश हो रही है, तो ये खुद ही रिकॉर्ड कर लेता है। तो उसको सेल्फ रिकॉर्डिंग या फिर ऑटोमेटिक रेन गेज बोलते हैं। तो इस तीनों के एग्जाम्पल ये है। तो ऑप्शन ए हमारा इस क्वेश्चन में आंसर होगा। अब अगला क्वेश्चन देखिए, a portion of the roadway, roadway का एक ऐसा portion contiguous with the travel way, यानी कंटिन्यू है travel way and is intended for accommodation of stopped vehicle. ये एकोमोडेशन यानी कि रहने के लिए जगह देते हैं, जो गाड़ी वहाँ पर रोकी जाती है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको क्या बोला जाता है। देखिए क्वेश्चन कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। जितने भी क्वेश्चन है मैं लेके आता हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर लो। तो, अ, उसको हम बोलते हैं शोल्डर, रोड शोल्डर हम उसको बोलते हैं। तो, अ, हमारा एक I S code है I R C, Indian road Congress, जिसका सेटअप 1934 में हुआ था। उसके अकॉर्डिंग उसने बोला है कि जो शोल्डर होता है उसकी जो विड्थ होती है, चौड़ाई जो होती है, कम से कम 2.5 मीटर होनी चाहिए, 2.5 मीटर की उसकी चौड़ाई होनी चाहिए, इससे कम नहीं होनी चाहिए, शुड नॉट लेस देन, इतनी तो एटलीस्ट होनी ही चाहिए। तो इसको आप याद रखिए। अगला क्वेश्चन देखिए, the autoclave test is used to determine the dash in Portland cement, Portland cement में। तो देखिए ऑटोक्लेव टेस्ट यूज क्या फाइंड आउट करता है पोर्टलैंड सीमेंट में, एक्सपेंशन को फाइंड आउट करता है। अब यहाँ पे दो तीन क्वेश्चन और के और भी निकल के आते हैं। ये निकल के आते हैं कि ये मैग्नीशिया एंड जो लाइम होता है दोनों को फाइंड आउट करता है। अगर लाइम एंड मैग्नीशिया दोनों को अगर हम कंसीडर करते हैं साउंडनेस टेस्ट के लिए, साउंडनेस टेस्ट के लिए, तो उसको हम कलेक्टिव साउंडनेस कहते हैं। कलेक्टिव साउंडनेस, कलेक्टिव साउंडनेस कहते हैं। इसको भी आप याद रखिए। अगर हमें ऑटोक्लेव टेस्ट से एक्सपेंशन फाइंड आउट करना है तो फाइंड आउट, अ, हम लाइम एंड जो मैग्नीशिया होता है उन दोनों को करेंगे तो उसको हम कलेक्टिव साउंडनेस बोलते हैं। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला क्वेश्चन देखिए, according to W H O, World Health Organization जो है उसके according the permissible chloride content जो होता है पीने वाले पानी में वो कितना होता है। चार ऑप्शन हमारे पास गिवन है, कितना होता है।
तो इस क्वेश्चन में हमारा जो आंसर रहेगा वो 200 mg पर लीटर रहेगा। एक लीटर में 200 मिलीग्राम होना चाहिए। तो जो क्लोराइड होती है पीने वाली पानी में, उसको सोडियम क्लोराइड के रूप में वो उपस्थित होती है। सोडियम क्लोराइड जो होती है उसके रूप में ये पानी में होती है, सोडियम क्लोराइड। ये क्लोराइड यहाँ पे दी गई है, क्लोराइड जो दी गई है ये पानी में होती है, तो ये सोडियम क्लोराइड के रूप में प्रेजेंस, प्रेजेंट होती है। तो इसको भी आप याद रखिए। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following is an objective of aeration of water. Objective of aeration जो होती है वो कौन सा होता है? तो एरेशन जो होती है इसका ऑब्जेक्टिव ये होता है कि remove taste and odour from the gases produce due to organic decomposition. जो ऑर्गेनिक डीकम्पोजिशन जो होती है उसकी वजह से जो गैसेस पैदा होती है उसमें टेस्ट एंड ऑर्डर को रिमूव करने का मेन ऑब्जेक्टिव जो होता है वो एरेशन हो, का ही होता है। सी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। इसको आप याद रखिए, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि which of the following cement is suppose to be best cementing material, best cementing material and is well burnt cement, well, well burnt cement कौन सा है वो बॉक्स कंपाउंड जो है, तो वो होता है ट्री कैल्शियम सिलिकेट। कई लोग इसको ट्राई कैल्शियम सिलिकेट भी बोलते हैं, एक ही बात है, ट्री या फिर ट्राई कैल्शियम सिलिकेट एक ही बात है। इसका एब्रीविएशन जो होता है वो ये वाला होता है। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके परसेंटेज की अगर हम बात करें 30 से 50% सीमेंट में इसका कंटेंट होता है एंड ये, अ, 7 दिन के अंदर अंदर ही ये बन जाता है, 7 दिनों के अंदर अंदर ही ये बन जाता है। एंड ये जो स्टार्टिंग इन इनिशियल जो, अ, अ, स्ट्रेंथ होती है उसके लिए ये रिस्पॉन्सिबल होता है। इनिशियली जो स्ट्रेंथ होती है उसके लिए, अ, ट्री कैल्शियम सिलिकेट ही रिस्पॉन्सिबल होता है। सो ए हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला और लास्ट क्वेश्चन देखिए हमारे इस वीडियो का। तो जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर लो, साथ में बेल आइकन को दबा लो। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि what is the common scale adopted in form of representative fraction for the forest map. देखिए एग्जाम में एक बार ये क्वेश्चन भी पूछा गया है कि भाई आर एफ जो होता है उसकी फुल फॉर्म क्या होती है। कई जगह रिप्रेजेंटेटिव, अ, फ्रैक्शन दिया था, कई जगह फैक्टर दिया था, कई जगह फ्रिक्शन दिया था, तो ये फ्रैक्शन होता है, इसका फुल फॉर्म आर एफ जो होता है। तो यहाँ पे फॉरेस्ट मैप के लिए पूछा गया है कि भाई आर एफ जो होता है फॉरेस्ट मैप के लिए वो कौन सा हम लेते हैं। फॉरेस्ट मैप की अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर सी हम लेते हैं।
फॉरेस्ट मैप एंड एक और चीज़ के लिए भी हम इसको ही लेते हैं, पच्चीस हज़ार हम लेते हैं। तो ये लेते हैं हम ग्राफिकल मैप जो होता है, ग्राफिकल मैप जो होता है उसके लिए भी हम एक पच्चीस लेते हैं। तो इसको आप याद रखिए। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे मोस्ट ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो, साथ में बेल आइकन को दबा लो। मिलते हैं ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप पिछली वीडियो नहीं देखी है तो वो जाकर देख सकते हैं।